हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Adnan Khan और आप देख रहे हैं Smart Movies Walk चैनल। आज हम रिव्यू करने वाले हैं Amazon Prime पर रिलीज हुई इस साल की most controversial web series Tandav. Video start करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए स्टार्ट करते हैं रिव्यू बिना टाइम वेस्ट किए। तो आप सभी लोग जानते ही हैं कि इस वेब सीरीज़ को इंटरनेट सोशल मीडिया पे बहुत ही ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है और आप लोगों को ये पता भी होगा कि किस लिए और क्यों ट्रोल किया जा रहा है। तो Smart Movies Walk में पूरी बात बताई जाएगी कि इस वेब सीरीज़ को इतना ज़्यादा ट्रोल क्यों किया जा रहा है, क्योंकि इस वेब सीरीज़ में पॉलिटिक्स का पूरा काला चिट्ठा खोल कर रख दिया है। तो एक्चुअली ये मेन रीज़न है जिसकी वजह से गोदी मीडिया और अंधभक्त इस वेब सीरीज़ को इतना ज़्यादा ट्रोल कर रहे हैं। तो मेरा सजेशन ये है कि आप किसी भी भक्त के रिव्यू को देखकर इस मूवी को बिल्कुल भी जज ना करें और खुद से जाके ये मूवी देखें, तो आपको पता चलेगा ये एक्चुअली में मूवी ख़राब है या अच्छी है। तो इस रिव्यू को ज़्यादा पॉलिटिकल ना बनाते हुए आपको बताते हैं कि ऐसा वेब सीरीज़ में क्या खास है जिसकी वजह से आपको ये वेब सीरीज़ देखनी भी चाहिए या नहीं। तो इस वेब सीरीज़ में लीड रोल में है Saif Ali Khan, टिम्पल कपाड़िया, सुनील ग्रोवर, जीशान अयूब एंड कृतिका कामरा। तो कहानी शुरू होती है देवकी नंदन जी से, जो कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं और तीसरी दफ़ा फिर से वो प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं। इलेक्शन के रिजल्ट आने से कुछ दिन पहले ही उनकी हत्या हो जाती है और उसके बाद शुरू होता है Tandav. तो दूसरी तरफ कहानी फोकस करती है वीएनयू कॉलेज के स्टूडेंट्स पर और जीएलडी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी किस तरह स्टूडेंट्स का इस्तेमाल करती है अपने फ़ायदे के लिए, और इंडिया का अगला प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा और वीएनयू स्टूडेंट के साथ क्या-क्या होता है, ये सारी बातें जानने के लिए आपको देखनी होगी ये वेब सीरीज़। डायरेक्शन की बात करें तो वेब सीरीज़ का डायरेक्शन माइंड ब्लोइंग है। सीरीज़ आपको कहीं भी बोर नहीं होने देगी। इस वेब सीरीज़ का सबसे बड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है सभी कैरेक्टर का परफॉर्मेंस। सभी कैरेक्टर का परफॉर्मेंस इतना ज़्यादा बेस्ट है कि आप डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि किसने सबसे अच्छी एक्टिंग की है। Saif Ali Khan, डिम्पल कपाड़िया, जीशान अयूब सभी की एक्टिंग ज़बरदस्त है, लेकिन सबसे ज़्यादा तारीफ मैं यहाँ सुनील ग्रोवर की करना चाहूँगा। उनको इस बार एक डिफरेंट रोल मिला है और उन्होंने बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है। इस वेब सीरीज़ के एक और प्लस पॉइंट की बात करना चाहूँगा, वो है इसका बीजीएम। पूरी मूवी में बीजीएम हर टाइम चलता रहता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। तो पॉजिटिव पॉइंट तो इस वेब सीरीज़ के हमने बहुत सारे गिना दिए। लोग सोचेंगे कि इस रिव्यू में तो सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव बातें ही की जा रही हैं, निगेटिव बातें की ही नहीं जा रही हैं। और सभी लोगों ने यूट्यूब पे जो भी रिव्यूज़ दिए हैं, सोशल मीडिया पे जो भी लोगों ने कहा है, इस वेब सीरीज़ को बुरा ही कहा है और ख़राब रिव्यू ही दिए हैं। तो अब बात कर लेते हैं निगेटिव पॉइंट की। तो इस वेब सीरीज़ का निगेटिव पॉइंट है कि समर प्रताप सिंह प्लानिंग करते हैं कि वीएनयू के छात्र शिवा को अपनी पार्टी में लाया जाए अपने इस्तेमाल के लिए, और वो कहते हैं कि ये मेरा चाणक्य बनेगा।
तो स्टार्टिंग में इस पार्ट को ग्रो करके दिखाया गया है और बाद में शिवा अपनी खुद की पार्टी बनाते हैं और इलेक्शन जीत जाते हैं। और समर प्रताप सिंह कहते हैं कि शिवा उनका चाणक्य बनेगा। तो ये सारी बातें इस वेब सीरीज़ में तो क्लियर हुई नहीं, हो सकता है नेक्स्ट सीज़न में ये बातें क्लियर हो पाएँ, लेकिन इस सीज़न में तो इसका कोई मतलब बनता ही नहीं है। अब बात करते हैं कि आईएमडीबी पे इसकी क्या रेटिंग है। आईएमडीबी पे इसकी रेटिंग है 3.7 की, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है। 10 में से 3.7 रेटिंग होना, आप सोच सकते हैं कि मूवी वेब सीरीज़ कितनी ख़राब हो सकती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। वेब सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, सिर्फ और सिर्फ ट्रॉल किया गया है इस वेब सीरीज़ को, भक्तों ने, अनभक्तों ने बहुत ही ज़्यादा ख़राब रेटिंग दी गई है इस वेब सीरीज़ के लिए, इस वजह से इसकी रेटिंग 3.7 है। उस रेटिंग पे बिल्कुल न जाएं और ख़ुद से जाके ये वेब सीरीज़ देखें। फाइनली मैं आपको ये वेब सीरीज़ हाईली रिकमेंड करूंगा, आपको ये वेब सीरीज़ ज़रूर देखनी चाहिए। और जो एक्चुअली में होता रहा है और होता है वही इस वेब सीरीज़ में दिखाया गया है। अगर मेरी बात करें तो मुझे ये वेब सीरीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आई, मैंने इस वेब सीरीज़ को बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया। इस वेब सीरीज़ को मैं फाइनल रेटिंग देना चाहूँगा 7 स्टार आउट ऑफ 10। तो मेरा रिव्यू आपको ज़रा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिख के ज़रूर बताएं। मैं हूं Adnan Khan, आप देख रहे थे Smart Movies Walk चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।